संतुष्रो मनिया चारेक रुबश्री विद्या सागयची महराज की ज़ए अर्हम योग्ट्रणेता पुझ्चे मुलिशी प्रणम में सागयची महराज की ज़ए उं अर्हम नमा शिरी तत्वात सुत्र के शंका समाधान सत्र में आप सभी का स्वागत है आज पुझ्चे श्री आपकी द्वारा की गई शंकाओ का समाधान करेंगे यदि आप भी अपनी शंका भीजना चाहते हैं तो विज़े कीजिए हमारी वेबसाइट www.arham.yoga और हमारे शंका समाधान फॉर्म को फिल कीजिए सत्र सम्मन्दी शंकाओ का समाधान स्वयम पूझ्चे गुरुवर करेंगे इस कक्षा सम्मन्दी सभी जानकारियों को जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.arham.yoga को विज़ेट कर सकते हैं आप हमारे वाट्साइब ग्रुप को भी जॉइन कर सकते हैं तो चलिए आज के इस शंका समाधान सत्र को प्रारंब करते हैं नमुस्तु मुनिश्री चेलना जैन जी हजारी भाग से ब्रशन कर रही है मनुष्य गति में सम्मेकदर्शन प्राप्त करने की आयू आठ वर्ष अंतरमूर कम होती है बाकी की तीन गतियों में सम्मेकदर्शन प्राप्ती के लिए आयू कितनी है जो सर्थ मनुष्य के लिए है वो मनुष्य के लिए ही है तिरियंच गती में ऐसी कोई सर्थ नहीं है तिरियंच गती में अंतर मूर्थ के बाद भी वे सम्मेक दर्शन की प्राप्ति कर सकता है देव गती में भी कर सकता है नरग गती में भी कर सकता है यह सर्थ केवल मनुष् जनम के साथ इस तरह की समय सीमा की सर्त बनती है नमुस्तु मुनिष्टी विवाबंधी बैंगलों से प्रश्न कर देई हैं और यह अनादी सांत होना चाहिए क्योंकि कर्म तो अनादी से हमारे साथ है और शाधी सांत भी हो सकता है अगर वह उसकी परंपरा को देखते हुए नहीं देखेंगे तू अनादी संत कहला अब जिसे एसे भी जो अजमारे लिए उत्पनु हुए जैसे सम्यक दर्शन हुआ सम्यक्त का परिणाम साधी हुआ पहले नहीं था नादी काल से हुआ तोँ वह साधी कहला और फिर उसका भी हमने अभाव कर दिया या मिध्यात्यों के माद्यम से या च्छाइक सम्मेक दर्शन के माद्यम से तो साधी सांत कहला या तो इस तरह से और एक भावों को हम दोनों रूपा में देख सकते हैं तत्वात सूत्र के दूसरे अध्याई में जीवों के पांच भेद बताए हैं तीन भाव तो जो जीव में ही पाए जाएंगे और एक भाव कैन के सापेक्ष होते हैं क्या क्या ये भाव पुद्गल का भी होता है जीव के भाईये निमेक पाकर पुद्गल भी विभाव क्योंकि वहां पर जो है पुद्गलों में इन भाव की सिद्धी इसलिए हो जाती है कि ये भाव अपनी परिवासा के अनुसार उदय को प्राप्त होना अब जरूरी नहीं कि कर्म का उदय हो अपने इस पर स्रस गंद वर्ण आदी जो है वो पुद्गल के जिस तरह से परे इस तरह से भावों की शिद्धी पुद्गलों में भी हो जाती है आग नमस्तुमाराजी अंजयो काला जी जालना से प्रस्शन कर रहे है च्हल मस्त का अर्थ क्या होता है छानमास्त का मुटलग होता है जो छhrट म संतित हो और छ्धव कहा जाता है आवरन को जब तक आत्मा छद्म यानी आवरण में इस्थित है तब तक उसे छद्मस्त कहते हैं जब आवरण की बात आती है तो आठ करमों में ग्याना वरण और दर्शना वरण इन दो करमों को आवरणी करमों के साथ जोड़ा गया है यानि जब तक आत्मा के उपर ग्याना वरण और दर्शना वरण करमों का आवरण रहेगा तब तक वैजीव छदमस्त कहलाएगा अब ये ग्याना वरण दर्शना वरण का जो आवरण है ये कब तक रहता है तो ये बारवी गुरिस्तान तक रहता है यानि जब केवल ग्यान होता है तो इन आवरणों का नास होता है इन आवरणों के नास होने पर ही केवल ग्यान की प्राप्ति होती है तो जब तक केवल ग्यान की प्राप्ति न हो जाए उससे पूर्व तक जीव को छदमस्त कहा जाता है यह इससे इसपश्ट होता है, सिद्ध होता है, इसी तरह से समझना चाहिए नमुस्तु महरत जी, मनीशा सुनील कासलिवाल जी और अंगाबाद से प्रश्न करते हैं नमुस्तु गुरुदे, सगर चक्रवैती की कथा में ऐसा लिखा है कि अभी काल लब्दी नहीं आई, इसलिए वेराक्य नहीं हो रहा है तो क्या काल लब्दी आने पर ही वेराक्य होता है? कथाओं में जो बड़े-बड़े महापरोश होते हैं उनके लिए अगर कई बार कुछ जैसे प्रयास किया जा रहा है और प्रयास कराने के बाब जूद भी उस जीब के लिए अभी बैसा कुछ नहीं हो पा रहा है तो फिर हम उस चीज़ को काल लब्दी पर छोड़ देते हैं सगर चक्रवर्ती की गटना में भी यही बात है कि उनके लिए प्रयास किया जा रहा था कि इनको बैराक के हो जाए और वो है पूरु जनम का जो देव था वो मित्र था वो है उनके लिए प्रयास कर रहा था तो जब कोई कारे उसने एक बार किया प्रयास करके समझाने का काम किया दो बार किया वो नहीं माना नहीं समझ में आपाया उसके लिए तो जब कारे करने पर भी समझ में ना आये तो फिर कहा जाते है भाई थोड़ा सा अभी इसके लिए समय नहीं आया तो उसी को काल लब्दी कहते है तो काल लब्दी हमें पता नहीं रहती है लेकिन आप कारे करते रहे समझाने का कार फिर भी उस देवने नहीं छोड़ा तो तीसरी बार तक समझाया और तीसरी बार जब उसने बहुत बड़ा एक कहना चाहिए ड्रामा ही कर दिया कि उनके सब पुत्रों को ही मूर्शित कर दिया तब जाकर के उनको समझ में आजा तो प्रियास तो वो निरंतर करता रहा तो काल लप्दी जब आई तब आई तो इसलिए जब कारे ना हो तब कहा जाता है अभी इसकी काल लप्दी नहीं है और जब कारे हो जाता है तो वही उसकी काल लप्दी बन जाती है नमूस्तिय मुनिश्री में सम्म्यक होने के बाद संसार अर्थ पुद्गर्ण परावर्तन काल क्यों रहता है प्रायों की लब्दी में इस्थिती घटकर के अनंत नहीं अंतह कोड़ा-कोड़ी सागर रहाती है वो है एक कोड़ा कोड़ी सागर के भीतर की इस्तिती को अंत्य कोड़ा कोड़ी सागर करते हैं करण लब्दी में कोई इस्तिती नहीं गट गई करण लब्दी होने के बाद सम्यक दर्शन होने के बाद उस जीव के लिए संसार में भ्रमन करने का जो काल है वो अर्द पुदगल परावर्तन रह जाता है, ऐसा समझना चाहिए यानि वे जीव अगर संसार में अधिक्तम रहेगा तो अर्द पुदगल परावर्तन काल तक रहेगा तो वे अर्द पुदगल परावर्तन काल किसी करम की इस्तिती नहीं है वो उस जीव की उस संशारदसा में रहने की इस्तिती है ऐसा जाना का उधे रहता है जब देशघाती स्पैदो का उधे रहता है तो उपशं संबोधन क्यों है देश घाती कर्मों का उदय होना भी छोय उप्षम दसा कहलाती है छोय उप्षम में और उप्षम में यही एक अंतर है कि उप्षम में तो सभी कर्मों का उप्षमन होगा जो उस गुण के विरोधी कर्म होगे उन सब का उप्षमन माने दवना होगा लेकिन चोयुपसम में एक कोई सपोर्टिव कर्म होगा जिसका उदय हो सकता है वह देश गाती करम का उदय होता है जैसे कि उप्षम सम्यक दर्शन होगा तो उप्षम सम्यक दर्शन में मिथ्यात्व सम्यक मिथ्यात्व सम्यक प्रकृति और अनंतानुबंदी की चारों के साइन सबका क्या होना चाहिए उप्षम होना चाहिए सभी दवी हुई रहेंगे और छयुप्षम सम्यक दर्शन में क्या हो गया इन सातों कर्मों में सभी कर्म दवे हुए हैं केवल एक सम्यक प्रकृति का कुदय आ गया तो इन सातों कर्मों में एक सम्यक प्रकृति ही देश गाती है वाकी सब क्या है सरोगाती तो देश घाती करम के उदय में उवे सम्यक दर्शन को भात नहीं पहुंचता और उवे सम्यक दर्शन बना रहता है इसलिए उसको जो है छोय उप्सम कहा जाएगा यानि वहाँ पर करम का उदय भी है और उदय भावी छे रूप उदय भावी छे किसका तो जो और दूसरी सर्व घाती करम है उनका उदय भावी छे उनी का सदवस्ता रूप उप्सम और एक सम्यक प्रकृति का उदय जिसके कारण से उवे सम्यक तो भी लंबे समय तक बना रह सकता है तो उसमे समय कर्म का उद्य हो गया, बाकी की 6 कर्मों का उपसमन है, इसलिए उसका नाम 6 कर्म स्व हो कशल जैन बुराहनपुर से प्रशन करते हैं चाइक सम्यक तो किसको होता है किसको झासी लिए तो आपको यतना है कि पहले शौप्सम सम्यक लेना है है हई है और जब समय घ्रसन की विशुद्धी बढ़ती जाती है तो छाएक सम्मेक दर्शन के लिए केवली, सुरुत केवली का सानिद्य उनका चरण मूल, पाद मूल आवश्यक होता है तो जब अपने को छेवप्षम सम्मेक दर्शन बना रहेगा, केवली, सुरुत केवली का सानिद्य मिलेगा और फिर उनकी चरणों में बैठ करके भी फिर भगवान की जिन भक्ति आदी के मात्यम से और विशुद्धी बढ़ाई जाती है तो वही च्छायक सम्यक दर्शन में परिवर्दित हो जाता है तो प्रयासन च्योप्षम सम्यक दर्शन को बनाई रखने का करें च्छा कर्मों के उप्षमन में क्या अंतर है कर्मों का उद्यागावी च्छे और कर्मों का उप्षमन इन दोनों में यह अंतर है कि जैसे टंकी का उधारण दिया था नल के पानी का तो नल में मने नल की टॉंटी में से जो पानी आ रहा है उस पानी को हमने जिस समय पर वह पानी आना है यह ना वही पर हमने उसकी 20 पर एक कोई मानो कोई दूसरे लार रंका कपड़ा लगा दिया तो क्या हो गया जो पानी आ रहा था उसको हमने विल्कुल लाश्ट पॉइंट पर उसको एक दम से डायोइट कर दिया यू कहने का मतलब है ना तो यही कहलाता है उद्या भा से इच्छे कर दिया तो यह क्या कहलाया उद्या भावी इच्छे एक तरह से हमने उसको किसी दूसरे कर्म में संक्रमित कर दिया यह उद्या भावी इच्छे हो गया उप्षम में क्या है कि जो कर्म आपके लिए उद्या में आना है उसको हमने अभी टंकी में ही दवा करके अंगे रिखाया है मनने हम टंकी के बेस में इतना फोर्स नहीं दे रहे हैं कि वो सारह का सारह पानी एक साथ बाहर निकले तो वह जो फूर्स नहीं आरहा है वो जो ड्रॉब् डॉप करके आ है उसको लाष्ट मॉमेंट पर इसको कन्वेट कर दैना यह उसका उद्यावावी छे है इस तरह से जान लेम। सतवस्ता रूप उप्समन करते हैं सत्य महांने सदूरूप अस्तित्च है उसका और सत रूप अवस्ता में उसका उपसमन कर दिया माने वह केँ तो है तंकी के अंदर पांई टंकी के अंदर है तो है लेकिन उसको हमने अब रोक करके रखा है तीन चीज़ने और सदवस्ता रूप उप्षमन की प्रोशीश का एक पार्ट है और उप्षमन में तो यह तो उपसमन की प्रोसेज में सारी चीज़ें उपसमित हो जाएगी छयुप्षम में सद्वस्तरू उपसम भी चलेगा उध्यवाभी चलेगा नमस्ति मुनिश्री मुकेश जण जी अशोक नगा से प्रश्न काईते हैं क्या वर्तमान काल में भी पहले उपसम सम्मेक दर्शन होगा फिर चाय उपसम सम्मेक दर्शन होगा हाँ वर्तमान में पंचम काल में या कोई भी काल के हैं जब भी सम्मेक दर्शन होगा तो पहले उपसम सम्मेक दर्शन ही होगा उसके बाद में ही वह छे उप्षम सम्यक दर्शन होगा उसमें काल की कुल कंडिसन नहीं है फिर भी अगर अपन यह समझना चाहते कि इस काल में भी कैसे होगा तो होगा ऐसे ही होगा पहले उप्षम होगा फिर छे उप्षम होगा नमस्तु मुनिश्री पूजा चैन जी अरान से प्रश्न कईती हैं क्या सभी छे उप्षम सम्यक डिश्टी को चल मल अगार दोष लगते हैं? चल मल अगार दोष सम्यक प्रकृती के उपर निर्भर करते हैं अब कोई भी करम प्रकृती है तो उसकी जो अपनी फल देनी की अनभाग शक्ती होती है वो बहुत रूपों में होती है असंख्यात उसके भेद हो सकते हैं तो कुछ ऐसे भी छे उप्षम सम्यक डिश्टी को दे हो सकते हैं कि उनकी अनभाग शक्ती उस तरह के फल न दे कि उसमें कोई चलमल अगार्दोस लग पाएं लेकिन लगर लगते में हैं तो बहुत मामूली से लगते हैं जो देखने में आते हैं वो तो कहे जा सकेंगे कि यह चलमल अगार्दोस हो गया कुछ देखने में नहीं आते हैं तो मामूली भी हो सकते हैं, तो वो डिपेंट करता है उस करम की अनुभाव शक्ति के उबर, जिसके कारण से उस करम का हमें फल भोगने में आता है। पिछले भावों में हुआ हो सकता है। मेरी शंका है कि सम्यक प्रकृति और विशुद्धी में आपस में क्या संबंद है। विशुद्धी तो आत्मा का परणमन हुआ, सम्यक प्रकृति तो करम का उदय है। तो सम्यक प्रकृति अगर कहते हैं तो वो करम का उदय हुआ। उस करम के उदय में जो हमारी विशुद्धी है वो उस करम के बिना जो मिध्यात्वादी का उदय चल ला था, उससे होने वाला जो संकलेस था, उसमें जो अंतर पड़ा वही उसके लिए सहायक हो गया। तो विशुद्धी जो होती है वो आत्मा का परणाम होती है, ऐसा समझ के चलें और बाकी जो करम हैं वो उसमें सहायक हो सकते हैं और उसके लिए नुकसान भी पहूंचा सकते हैं। अमिजी दुबारा प्रश्न करते हैं, क्या सम्यक प्रकृति विशुद्धी को कम या जाधा करती है? सम्यक प्रकृति की जो विशुत्ती होगी वो सम्यक दर्शन संबंदी होगी अगर सम्यक दर्शन की अतिचारों को ध्यान में रखते होगी हम उनसे बचने की कोसिस करते हैं तो वे भी हम अपनी सम्यक्त की विशुद्धी को बढ़ाने में हमारे लिए कारगर सिद्ध हो जाएगी सम्यक प्रकृती का होदय तो चलता रहेगा लेकिन हम अपने परिणामों के मात्रें से अतिचार आदी लगने वाले दोशों का निवारण करके हम उस विशुद्धी को बढ़ा सकते हैं जब सम्यक प्रकृती दोश लगाने का कारे कैती है तब तो विशुद्धी को बढ़ाने का कारे कैसे कर सकती है सम्यक प्रकृती का काम विशुद्धी को बढ़ाना नहीं है यही तो हम आपसे कह रहे हैं ये काम तो हमारे अपने आत्म पुरुशार्त का है, सम्यक प्रगृती का उदय होते हुए भी हम अपनी विसुद्धी बढ़ा सकते हैं, हम गाड़ी चलाते हैं, तो ब्रेक भी उस पईये के पास ही लगा रहते हैं, लेकिन फिर भी हम गाड़ी में रेस दे देते हैं, तो गा आने में मदद करेंगे, नमोस्तु मुनिश्री सरोज्यन वसंद्रा से प्रश्ण करते हैं, आपने कहा कि सित्व भगवान के एक ही पारिणा में गुण होता है, जीवत्व, उनका भव्यत्व गुण भी छूट जाता है, क्योंकि वो अब योकिता से प्राप्त रूप हो ग एक आत्मा का अपना सुभाव और एक आत्मा का सुभाव संसार में रहते रहते बन जाता है, वो भी सुभाव बन जाता है, तो पारिणामिक भाव जो होते हैं, वे मुख्य रूप से तो कर्म के उदयादी से निर्पेक्ष होते हैं, जीवत्वाव हो भी कर्म के उदयादी से निर्पेक्षे और भव्यत्त भावे भूवी करम के उदयादी से निर्पेक्षे लेकिन वह संसार अवस्ता तक ही रहता है भव्यत्त भाव क्योंकि भव्यत्त का जो काम था वो सिर्फ इतना ही था कि वह आपकी शक्ति को उदगाटित कर पाए है ना आपकी जो शक्ति है उसको उदगाटित होने दे तो उस सक्ति को उदगाटित करनी की जो योगिता है वो भव्यत्तु की माद्दिम से आती है और जब उसका काम पूरा हो गया तो अब उस भाव का कोई कारी नहीं रहा वो अपने लिए एक तरह से टिकेट की तरह काम करने वाला था हम कहीं पर जाते हैं यात्रा करते हैं टिकेट ले करके एक इस्टेशन से दूसरी इस्टेशन पर कहुंचते हैं अब जब हमारी यात्रा पूरी हो गई तो अब टिकेट का क्या काम है तो वेट टिकेट की तरह भब्यत्व भाव हमारे साथ में तब तक रहता है, जब तक हमारी संसार अवस्था बनी रहते हैं मुकट अवस्था नोब वस्थान उसका कोई काम नहीं होता है क्योंकि भव्यत्व जो भाव था, उसकी जितनी योग किदा थी, उसस प्रवकट हो गई जीवत भाव उमारे साथ रहेगा क्योंकि असिद्धत्व ओदाइग भाव होते हुए भी कर्मबंद का कारण क्यों नहीं है असिद्धत्व ओदाइग भाव है कर्मबंद के जो कारण है वो तो कर्मबंद के जो प्रत्य आपको पांच बताएगा है उनी से करम बंदोगा अब वो जो असिद्धत्व deben क्या है एक तरह से यूं कहना चाहिए सिद्धत्व का भाव यानि जब तक सिद्धत्वी प्राप्ती नहीं हो रही है तब तक वो असिद्धत्व का अनुभव हो रहा है वो उस ओदे भाव का कार्य है तो कर्मबंद के जो कारण है वो कारण तब तक चलते हैं जब तक कि उसके प्रत्य उसके साथ में रहते हैं तो कर्मबंद तो तब तक चली रहा है जैसे मिथ्याक्त से शुरू हुआ और योग जो है उसका अंतिम कारण है तो योग जब तक रहेगा तब तक करम बंद रहेगा सयोगी केवली अवस्ता में योग रह रहा है तो तब तक भी करम का बंद हो रहा है तो करम बंद का कारण जो है वो मिध्यात अविरती प्रमाद कशाय योग ये कारण है असिद्धत तो एक भाव है अउदे एक भाव मने उसके उदे में आपको ऐसा अनुभव होगा कि आप सिद्ध नहीं है तो इसलिए असिद्धत भाव जो है वो अउदे एक भाव की रूम में गिना गया करमन्द का कारण नहीं है सिरिजिन वानी जग कल्लानी जग जण मदतम मोहरी जण मन हारी गड़ हर हारी जम जराभाव रोग हरी तित्थियरानं दिवजुनिंजो पड़ै सुनै मैये धारै लानं सोख मनंतं धरिय सासद मोख पदम पावै सासद मोख पदम पावै आज का सवाल श्रांकला में अरहम टीम आपसे एक आसान सवाल जो कि उस दिन की कप्षर पर आधारित होता है पूँचती है और आप उसका उत्तर हमें भेजते हैं सबसे पहले मैं आप सब की अनुमोट नगर नचाऊंगी कि आपने स्वाध्याय को चुनकर अपना मार्ट प्रशिस्त किया और इस प्रतियोगिता में भाग लेकर अपने घ्यान को द्रड बनाया आपका उत्सा और प्यार दोनों आमें आपके उत्तरों में देखने को मिल रहे हैं पिछले सबी क्लासेज में डेली पार्टिसिपेंट्स के नंबर में इंक्रीमेंट हुआ है अब बिना विलम के मैं आपको ले चलती हूँ सईउत्तर और उनके भागेशाली विजेताओं की और ये विजेता हमने सबी सईउत्तर देने वाले लोगों में से कंप्यूटर की द्वारा निकाले हैं सबी विजेताओं को मिलेंगे आकरशक अरम ध्यानियो गिफ्ट हैंपर अध्याय टू क्लास वन के प्रश्न का सईउत्तर है एक अंतरमूर्ट और इसके भागेशाली विजेता हैं अर्चन जेन जी नई दिल्ली से वीना पाटनी जी जैपुर से पद्म जेन जी दिल्ली से क्लास 2 के प्रश्ण का सायुत्तर है शयुप्षम और इसके भागेशाली विजेता है कनक जेन जी, बैंगलोर से, शकुंतला जेन जी, जैपुर से, अप्राजिता जेन जी, दिल्ली से क्लास 3 के प्रश्ण का सायुत्तर है शायक भाव और इसके भागेशाली विजेता है धर्ण्चन जेन जी, बावर से, नलिनी जेन जी, अकोला से, उशा जेन जी, मेरट से क्लास 4 के प्रशन का साय उत्तर है, प्रायोग्य लब्दी और इसके भागे शाली विजेता है, संगीता जैन जी, ग्रेटर नॉइडर से, शालनी जैन जी, जबलपुर से, कुसुम जैन जी, उज्येन से क्लास 5 के प्रश्न का सायुत्तर है अर्थ कुद्गल परावर्तन काल और इसके भागेशाली विजेता है अनिता जेन जी बीना से अंकिता जेन जी कालका से कुसुम जेन जी कॉलकतर से क्लास 6 के प्रश्न का सायुत्तर है शायक सम्यक्त और इसके भागेशाली विजेता है मेगा सेटी जी नवी मुंबई से निर्मला जी बरवानी से रेनु जेन जी मयूर वियार से क्लास 7 के प्रश्न का साय उत्तर है तेरवे गुणिस्थान और इसके भागेशाली विजेता है संगीता जेन जी भरतपुर से विभा जेन जी मंडला से हितेशी जेन जी बोपाल से क्लास एट के प्रश्न का साय उत्तर है पुष्परश्टी और इसके भागेशाली विजेता है बभीता जेन जी इंदोर से दर्शन सिंगाई जी अमर अम्रवती से मंजुदीदी बुर्धाना से क्लास नाइन के प्रश्न का साय उत्तर है शायक चरत और इसके भागेशाली विजेता है राजरानी जेन जी दिल्ली से संभव जेन जी उदेपूर से सुलेखा जेन जी जबलपूर से क्लास 10 के प्रश्न का सयुत्तर है स्पर्दक और इसके भागेशालिवे जेता है रत्नमाला जी और अंगबाद से प्रीती जेन जी मनसौर से निर्मला जेन जी पूने से क्लास 11 के प्रश्ण का सयुत्तर है शायक लब्दी और इसके भागेशाली विजेता है सीम जेन जी जैपुर से नैंसी केडिया जी राइपुर से सरीता जेन जी जैपुर से क्लास 12 के प्रश्ण का सयुत्तर है अगार दोश और इसके भागेशाली विजेता है नीतु जैन जी डोलपुर से, प्रवीन जैन जी बासवाड़ा से, सुवर्ना जी पोलपुर से क्लास 13 के प्रश्न का सयुत्तर है अप रत्याग्रान कशाय और इसके भागेशाली विजेता है मीनु जैन जी परिदबाद से, मिलाब जैन जी कोटा से, शिल्पी जैन जी इंदौर से क्लास 14 के प्रश्न का सयुत्तर है बंत और इसके भागेशाली विजेता है कवीता जी वाशीम से, संगीता जैन जी नौईडा से, नेलमनी जी बरेली से क्लास 15 के प्रश्न का सयुत्तर है जीव विपाकी कर्म और इसके भागेशाली विजेता है आशा जी चैन्नाई से, लक्षमी जैन जी मुंबई से, अरुना जैन जी फिरोजाबाद से क्लास 16 के प्रश्न का सयुत्तर है ओदाइक और इसके भागेशाली विजेता है मंजू जेंजी गुआटी से, सुरेश्चन जेंजी गाज़बाद से, सुष्मा जेंजी दिल्ली से क्लास 17 के प्रश्न का साय उत्तर है, चौधवे गुंच्थांतर और इसके भागेशाली विजेता है क्लास 18 के प्रश्न का साय उत्तर है, आसन भवे और इसके भागेशाली विजेता है आरके जेंजी, ग्वालियर से, सीमा जेंजी, वापी से, सुनीता जेंजी, दिल्ली से सभी विजेताओं को भौध भौध शुक कामना है, हम सभी पार्टिसिपेंट्स के मंगल पविश्य की कामना करते हैं और भापना करते हैं कि आप इसी तरह जिनमार पर आगे बढ़ें